नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग बिहार एसएससी के लिए एक मैथ का सीरीज स्टार्ट किए थे, जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन बिहार एसएससी में आए हुए मैथ का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करते हैं। चलिए आज उस सीरीज में हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले, ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया है ए तथा बी अकेले किसी कार्य को 10 दिन तथा 15 दिन में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ मिलकर कार्य प्रारंभ किया, किंतु कार्य समाप्त होने से 2 दिन पहले ए कार्य छोड़कर चला गया। कार्य कितने दिन में पूरा हुआ? तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है 10 दिन और 15 दिन, हम सबसे पहले इसका एलसीएम निकालेंगे। सबसे पहले जो हमारा समय दिया हुआ है 10 दिन और 15 दिन, हम इसका एलसीएम निकालेंगे। देखिए 10 और 15 का एलसीएम क्या हो जाएगा, 10 और 15 का एलसीएम हो जाएगा 30। हम टोटल वर्क को मान लेंगे 30 यूनिट, कुल काम को हम मान लेंगे 30 यूनिट। अब देखिए 30 यूनिट काम जब ए अकेले कर रहा है तो कितना समय ले रहा है, ए जब अकेले कर रहा है तो 10 दिन का समय ले रहा है, और बी अकेले कर रहा है तो कितना समय ले रहा है, 15 दिन का समय ले रहा है। अब देखिए हम यहाँ से दोनों का इफिशियंसी निकालेंगे। ए जो है 10 दिन में 30 यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में कितना कर रहा होगा, 3 यूनिट। बी जो है 15 दिन में 30 यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में कितना कर रहा होगा, 2 यूनिट। अब देखिए दोनों का इफिशियंसी निकल के आ गया। अब हमें क्वेश्चन में आगे क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया है कि उन्होंने एक साथ मिलकर कार्य प्रारंभ किया, किंतु कार्य समाप्त होने से 2 दिन पहले ए जो है कार्य छोड़कर चला गया। तो हम क्या करेंगे, ए जो है समाप्त होने से 2 दिन पहले जा रहा है तो हम ए का 2 दिन का काम टोटल काम में ऐड कर देंगे। ए का 2 दिन का काम हम टोटल काम में ऐड कर देंगे। अब देखिए ए जो है एक दिन में कितना काम कर रहा है, ए जो है एक दिन में 3 यूनिट काम कर रहा है। ए जो है ए जो है एक दिन में 3 यूनिट काम कर रहा है तो 2 दिन में कितना करेगा, ए जो है 2 दिन में कितना काम करेगा, ए 2 दिन में कितना काम करेगा, एक दिन में 3 यूनिट काम कर रहा है तो 2 दिन में कितना करेगा, 2 गुने 3, यानी कितना काम करेगा, 6 यूनिट। अब देखिए इस 6 यूनिट को हम टोटल काम में ऐड कर देंगे, यानी अब हमारा काम कितना हो जाएगा, 30 प्लस का 6 यानी 36 यूनिट हो जाएगा। अब देखिए अब हम ये मानेंगे कि 36 यूनिट काम दोनों मिलके एक साथ कर रहे हैं, यानी A plus B, A plus B अगर दोनों मिलके 36 यूनिट काम करेंगे तो ए जो है एक दिन में 3 यूनिट काम कर रहा है और बी एक दिन में 2 यूनिट काम कर रहा है, यानी दोनों मिलके करेंगे तो एक दिन में 5 यूनिट काम करेंगे। तो 36 यूनिट काम करने में कितना समय लग जाएगा, हम इस 36 में 5 से भाग देंगे, यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, 7 सही एक बटा पाँच दिन। या हमारा क्या निकल के आ जाएगा, 7 सही एक बटा पाँच दिन। हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, 7 सही एक बटा पाँच दिन में काम समाप्त हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया रोहित के पिछले 15 मैचों में औसत स्कोर 54 है, आखिरी मैच के बाद उसका औसत स्कोर 53 हो गया, तो आखिरी मैच में रोहित का स्कोर क्या था। हमें क्या निकालना है, आखिरी मैच में रोहित का स्कोर निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि 15 मैच का औसत स्कोर कितना है, चौवन रन है। पंद्रह मैच का औसत स्कोर जो है चौवन रन है और आखिरी मैच खेल रहा है यानी सोलहवां मैच खेल रहा है। अब जो है मैच का संख्या कितना हो गया, सोलह हो गया, तो औसत स्कोर कितना हो जा रहा है, तिरपन हो जा रहा है। औसत स्कोर कितना हो जा रहा है, तिरपन रन हो जा रहा है। अब देखिए सोलहवें मैच में अगर चौवन रन बनाया होता, सोलहवें मैच में अगर चौवन रन बनाया होता तो उसका औसत स्कोर क्या हो जाता, सोलह मैच के बाद भी चौवन रन हो जाता। लेकिन वह कम रन बना रहा है, चौवन रन ना बना के चौवन रन से कम बना रहा है, जिसके कारण सोलह पारी का औसत स्कोर कितना हो गया, तिरपन हो गया। अब देखिए प्रत्येक पारी के औसत स्कोर में कितना का कमी हुआ। पहले जो है पंद्रह पारी का स्कोर कितना था, चौवन था, अब कितना हो गया, तिरपन हो गया। यानी प्रत्येक पारी में कितना का कमी हुआ, एक का कमी हुआ। प्रत्येक पारी में कितना औसत रन का कमी हुआ, एक रन का कमी हुआ। अब देखिए यहाँ पारी का संख्या कितना है, पारी की संख्या जो है सोलह है, यानी वह जो है चौवन रन से सोलह रन कम बनाया होगा, चौवन रन से सोलह रन कम बनाया होगा, जिसके कारण प्रत्येक सोलह पारी का औसत स्कोर कितना हो गया, तिरपन रन हो गया। तो देखिए आखिरी पारी का रन कितना हो जाएगा, हम चौवन में से माइनस कर लेंगे सोलह, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा, चौवन में से सोलह माइनस करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा, अड़तीस। यानी रोहित ने आखिरी मैच में अड़तीस रन बनाया होगा, जिसके कारण पूरे सोलह पारी का औसत स्कोर कितना हो गया, तिरपन रन हो गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया यदि किसी संख्या में एक अन्य संख्या का 20% जोड़ दिया जाए तो वह संख्या 50% और बढ़ जाती है, तब उन दोनों संख्याओं का अनुपात क्या है। हमें क्या निकालना है, दोनों संख्याओं का रेशियो निकालना है। अब देखिए हमने मान लिया कि एक संख्या हमारी एक्स है, हमने मान लिया कि एक संख्या हमारी एक्स है और दूसरी संख्या वाई है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया कि एक संख्या में एक अन्य संख्या का 20% जोड़ दिया जाए, यानी हम अगर एक्स में, हम एक्स में जोड़ देंगे अगर y का, हम अगर x में जोड़ दे y का 20%, x में जोड़ दे y का हम 20%, तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, 50% और बढ़ जाएगी संख्या। यानी ये जो हमारा संख्या प्राप्त होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, x का 150% के बराबर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x plus Y गुने बीस बटा सौ हो जाएगा, बीस बटा सौ इक्वल टू ये क्या हो जाएगा, x गुने एक सौ पचास बटा सौ हो जाएगा। हम इसे बीस से काटेंगे ये पाँच बार में जाएगा, हम इसे पचास से काटेंगे तीन बार में जाएगा, दो बार में जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा क्या बच गया, यहाँ से हमारा बच गया x plus Y बटा फाइव, x plus Y बटा फाइव इक्वल टू ये हमारा कितना हो जाएगा, थ्री एक्स बटा टू। अब देखिए इस x को हम उस साइड लेके जाएंगे, यानी यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा y बटा फाइव इक्वल टू वाई बटा फाइव इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री एक्स बटा टू माइनस एक्स।
अब देखिए हम यहाँ से अगर माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा टू एक्स, यानी टू एक्स थ्री एक्स में से माइनस होगा, हमारा क्या बच जाएगा एक्स बच जाएगा। यानी हम यहाँ से इसे लिखेंगे वाई बटा फाइव, वाई बटा फाइव इक्वल टू ये क्या हो जाएगा थ्री एक्स में से हम एक्स माइनस करेंगे, थ्री एक्स में से हम टू एक्स माइनस करेंगे, ये हमारा क्या बच जाएगा एक्स बच जाएगा बटा टू। अब देखिए हम यहाँ से इसे लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं वाई बटा एक्स इक्वल टू पाँच बटा दो। अब देखिए हमें क्या चाहिए था, हमें दोनों संख्याओं का रेशियो चाहिए था। तो देखिए हम यहाँ से x is to अगर y निकालेंगे तो ये हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, ये हमारा प्राप्त हो जाएगा टू is to five. यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, हमारा आंसर निकल के आ गया टू is to five. हमसे क्या पूछ रहा था, दोनों संख्याओं का रेशियो पूछ रहा था, दोनों संख्याओं का रेशियो हमारा क्या निकल के आ गया टू is to five निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है यदि p equal to x minus one और q equal to x plus one है तो root under q square minus p square बराबर है। हमें चार ऑप्शन दिया हुआ है। देखिए हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है रूट अंडर, हमसे पूछ रहा है root under q square minus p square. अब देखिए ये किस फॉर्म में है, a square minus b square के फॉर्म में है, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं root under q plus p into, हम इसे लिख सकते हैं q minus P लिख सकते हैं। अब देखिए हम यहाँ q और p का वैल्यू पुट करेंगे, q और p का वैल्यू पुट करेंगे, हमें क्वेश्चन में q का वैल्यू क्या दिया हुआ है x प्लस वन, यानी यहाँ हमारा हो जाएगा x plus one plus p का वैल्यू हमें क्या दिया हुआ है x minus one, x minus one into, अब देखिए q का वैल्यू हमारा क्या है x plus one, x plus one और p का वैल्यू क्या है हमारा x minus one. तो हम इस माइनस से इसमें गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा माइनस एक्स और प्लस वन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा इस प्लस का वन से माइनस का वन हमारा कट जाएगा और प्लस के एक्स से हमारा माइनस का एक्स कट जाएगा। बच क्या गया हमारा अंदर, हमारा अंदर बच गया रूट अंडर, यहाँ हमारा क्या बच गया टू इंटू एक्स इंटू यहाँ हमारा क्या बच गया वन प्लस वन यानी टू बच गया। तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं two into root under x. अब देखिए हमारा ये जो आंसर है किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, यानी हमारा सही आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो गया टू इंटू रूट एक्स। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया पाँच बटा छः, सात बटा आठ, ग्यारह बटा बारह और तीन बटा दस का लघुत्तम समापवर्त्य क्या है। हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। अब देखिए ये जो हमारी संख्या दी हुई है ये संख्या हमारे फ्रैक्शन में दी हुई है, तो हम फ्रैक्शन का एलसीएम कैसे निकालते हैं। फ्रैक्शन में हमारा क्या होता है, अंश होता है और हर होता है। हमें जो है अगर फ्रैक्शन का एलसीएम निकालना हो तो फ्रैक्शन में क्या होता है, अंश होता है, अंश होता है और क्या होता है, हर होता है। हमें अगर फ्रैक्शन का एलसीएम निकालना हो, फ्रैक्शन का अगर हमें एलसीएम निकालना हो तो हम फ्रैक्शन का एलसीएम कैसे निकालते हैं, हम अंश का, हम अंश का एलसीएम निकालते हैं, अंश का एलसीएम निकालते हैं और हर का क्या निकालते हैं, हर का एचसीएफ निकालते हैं। हर का क्या निकालते हैं, एचसीएफ निकालते हैं। अगर हमें फ्रैक्शन का एचसीएफ निकालना हो, अगर हमें फ्रैक्शन का फ्रैक्शन का अगर हमें एचसीएफ निकालना हो तो हम फ्रैक्शन का एचसीएफ कैसे निकालते हैं? फ्रैक्शन का एचसीएफ निकालने के लिए हम अंश का हम अंश का क्या निकालते हैं, अंश का एचसीएफ निकालते हैं और हर का क्या निकालते हैं, हर का एलसीएम निकालते हैं। हर का क्या निकालते हैं, एलसीएम निकालते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है एलसीएम पूछ रहा है और हमें फ्रैक्शन क्या दिया हुआ है, हमें फ्रैक्शन में जो संख्या दिया हुआ है पाँच बटा छः, सात बटा आठ, सात बटा आठ और हमें क्या दिया ग्यारह बटा बारह, ग्यारह बटा बारह और हमें क्या दिया है तीन बटा दस। हमें इसका क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। हमें इसका एलसीएम निकालना है। अब देखिए एलसीएम निकालने के लिए हम क्या करेंगे, अंश का एलसीएम निकालेंगे और हर का एचसीएफ निकालेंगे। तो हम पाँच, सात, ग्यारह और तीन का अगर एलसीएम निकालेंगे तो इसमें कुछ भी हमारा कॉमन नहीं है, यानी ये आपस में हमारा गुना हो जाएगा। यानी यहाँ से इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, पाँच गुने पाँच गुने हम सात से ग्यारह में गुना कर लेते हैं, ये कितना हो जाएगा सतहत्तर गुने तीन बटा, अगर हम छः, आठ, बारह और दस का एचसीएफ निकालेंगे तो इसमें से हमारा कॉमन क्या हो सकता है, दो कॉमन हो सकता है, यानी एचसीएफ कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ गुना करेंगे, अगर सतहत्तर में पाँच से गुना करेंगे, सात पचे पैंतीस, हाथ में तीन, पैंतीस तीन कितना हो जाएगा अड़तीस गुने तीन बटा दो। अब देखिए हम इसमें तीन से गुना करेंगे, ये कितना हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह, हाथ में एक, चौबीस एक पच्चीस, हाथ में दो, नौ दो कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह बटा दो। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया ग्यारह सौ पचपन बटा दो। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया ग्यारह सौ पचपन बटा दो। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया दो संख्याओं के बीच का अंतर तेरह सौ पैंसठ है। जब बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है तो भागफल छः आता है तथा शेष पंद्रह बचता है, तो छोटी संख्या ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, छोटी संख्या निकालना है। तो देखिए हम दो संख्या मान लेते हैं, हमने संख्या मान लिया ए और बी, जिसमें से ए हमारी बड़ी संख्या है और बी क्या है, छोटी संख्या है। तो देखिए हमें बड़ी संख्या और छोटी संख्या के बीच का अंतर कितना दिया हुआ तेरह सौ पैंसठ। यानी हमें क्वेश्चन में ए माइनस ए माइनस बी हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, तेरह सौ पैंसठ दिया हुआ है। ए माइनस बी हमें क्या दिया हुआ है, तेरह सौ पैंसठ दिया है। और हमें दूसरा क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दूसरा दिया हुआ है कि जब बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है, यानी छोटी संख्या हमारी क्या है, बी है, और बड़ी संख्या क्या है, ए। बड़ी संख्या को छोटी संख्या से जब विभाजित किया जाता है तो भागफल छः आता है, भागफल छः आता है और शेष क्या आ रहा है, पंद्रह आ रहा है। तो देखिए यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हमारा हो जाएगा भाज्य बराबर भाजक, भाज्य बराबर भाजक गुने भागफल प्लस शेष हो जाएगा। यानी हमारा भाज्य क्या है, भाज्य हमारा ए है, भाज्य ए है, भाजक क्या है, बी है, भागफल क्या है, छः है और शेष क्या है, पंद्रह है। अब देखिए हमें क्या निकालना है, छोटी संख्या निकालना है, यानी हमें बी का वैल्यू निकालना है। तो देखिए हम यहाँ अगर ए का वैल्यू यहाँ से पुट कर ले, यानी हम यहाँ से ए बराबर क्या लिख सकते हैं, ए बराबर लिख सकते हैं तेरह सौ पैंसठ प्लस बी। अब देखिए ए का वैल्यू हम यहाँ पुट करेंगे, यानी यहाँ से हम इसे लिख सकते हैं तेरह सौ पैंसठ प्लस बी इक्वल टू, ये हमारा कितना हो जाएगा six B, six B plus क्या हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा।
अब देखिए हम इस बी को उस साइड ले जाएंगे तो प्लस में है तो हमारा क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, यानी ये हमारा कितना हो जाएगा, अगर बी को हम उस साइड ले जाएंगे तो छः बी में से बी माइनस होगा तो हमारा क्या बच जाएगा, पाँच बी बच जाएगा, पाँच बी। और इस पंद्रह को अगर हम इस साइड लेके आएंगे तो प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, यानी तेरह सौ पैंसठ में से अगर हम पंद्रह माइनस करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तेरह सौ पचास हो जाएगा। अब देखिए हमें क्या निकालना था, बी निकालना था, तो हम पाँच से अगर भाग दे देंगे तेरह सौ पचास में तो बी निकल के आ जाएगा। हम पाँच से भाग देंगे तो दो बार में जाएगा हाथ में तीन, पैंतीस, सात बार में जाएगा जीरो, यानी छोटी संख्या हमारी क्या निकल के आ गई, दो सौ सत्तर। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, दो सौ सत्तर। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है यदि किसी धन का दो वर्ष का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज एवं साधारण ब्याज का अंतर पचास रुपया है तो धनराशि ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, प्रिंसिपल निकालना है। तो देखिए इस क्वेश्चन को हम प्रिंसिपल मान के भी बना सकते हैं, हम यहाँ सक्सेसिव लगा के भी बना सकते हैं। अब देखिए साधारण ब्याज में क्या होता है, साधारण ब्याज में हमें प्रत्येक साल प्रिंसिपल का बराबर ब्याज मिलता है, और चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज में हमें ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलता है। यानी अगर हम यहाँ सक्सेसिव लगा के देखेंगे तो देखिए हमें एसआई कितना मिल जाएगा, हमें यहाँ एसआई कितना मिलेगा, एसआई तो प्रत्येक साल बराबर मिलता है, यानी पहले साल अगर हमें प्रिंसिपल का पाँच प्रतिशत मिल रहा है, पहले साल अगर हमें प्रिंसिपल का पाँच प्रतिशत मिल रहा है तो दूसरे साल भी हमें क्या मिल जाएगा, प्रिंसिपल का पाँच प्रतिशत मिल जाएगा, यानी टोटल यहाँ एसआई कितना मिल जाएगा, दस प्रतिशत मिल जाएगा। अब देखिए जब हम सीआई निकालेंगे, हम सीआई निकालेंगे तो पहले साल हमें प्रिंसिपल का क्या मिलेगा, पहले साल हमें प्रिंसिपल का पाँच प्रतिशत मिलेगा, दूसरे साल हमें प्रिंसिपल का क्या मिल जाएगा, पाँच प्रतिशत मिल जाएगा, और जो पहले साल ब्याज मिल चुका है उस ब्याज का भी हमें पाँच प्रतिशत मिलेगा, यानी प्लस का क्या हो जाएगा, पाँच गुने पाँच का पाँच बटा सौ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हमारा हो जाएगा ये कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा दस प्लस का ये कितना हो जाएगा हमारा पच्चीस में अगर हम सौ से भाग देंगे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव। अब देखिए यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, यहाँ से ब्याज निकल के आ गया टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट। देखिए हमें साधारण ब्याज कितना मिलेगा, हमें साधारण ब्याज दस प्रतिशत मिलेगा और चक्रवृद्धि ब्याज उसी राशि पे दो वर्ष में पाँच प्रतिशत के दर से ही कितना मिल जाएगा, ten point two five percent मिल जाएगा। यानी यहाँ से साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर कितना हो गया, यहाँ से साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर कितना हो गया, जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट। और हमें क्वेश्चन में अंतर क्या दिया हुआ है, पचास रुपये दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में अंतर क्या दिया हुआ है, पचास रुपया, और हमसे क्या पूछ रहा है, राशि पूछ रहा है, यानी राशि अपने आप में क्या होगा, प्रिंसिपल अपने आप में क्या होगा, हंड्रेड परसेंट। अब देखिए जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट का वैल्यू हमें पता है तो हम यहाँ से हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकाल सकते हैं। देखिए हम अगर दोनों साइड सौ से गुना कर लें तो ये हमारा पॉइंट खत्म हो जाएगा, यानी यहाँ से हमारा पच्चीस परसेंट क्या निकल के आ जाएगा, पच्चीस परसेंट निकल के आ जाएगा पाँच हज़ार रुपया, पच्चीस परसेंट क्या हो जाएगा, पाँच हज़ार रुपया। तो हम यहाँ से अगर हंड्रेड परसेंट निकालेंगे तो हम इस पच्चीस में अगर चार से गुना करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। तो हमें इस पाँच हज़ार में भी चार से गुना करना पड़ेगा, यानी यहाँ से हमारा कितना हो जाएगा, बीस हज़ार हो जाएगा। यानी प्रिंसिपल कितना रुपया होगा, बीस हज़ार रुपया होगा।
हमें क्या निकालना था, प्रिंसिपल निकालना था। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है किसी संख्या का साधारण ब्याज मूलधन का एक बटा नौ भाग है तथा वर्षों की संख्या वार्षिक प्रतिशत दर के बराबर है तो ब्याज की वार्षिक दर कितनी है। हमें क्या निकालना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है। अब देखिए साधारण ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, साधारण ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, P गुने आर गुने टी बटा क्या हो जाता है, सौ हो जाता है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि साधारण ब्याज जो है मूलधन का एक बटा नौ भाग है, तो देखिए हमने मूलधन को P मान लिया, हमने मूलधन को P मान लिया तो साधारण ब्याज क्या हो जाएगा, P बटा नौ हो जाएगा। साधारण ब्याज क्या हो जाएगा, P बटा नौ हो जाएगा। अब देखिए मूलधन कितना है, P है, और हमें आगे क्वेश्चन में क्या दिया है कि वर्षों की संख्या वार्षिक प्रतिशत दर के बराबर है। तो देखिए हमने वर्षों की संख्या अगर x मान लिया तो वार्षिक प्रतिशत हमारा क्या हो जाएगा, x प्रतिशत हो जाएगा, यानी यहाँ से हो जाएगा p गुने x गुने x बटा क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा p से p cut जाएगा, हम यहाँ क्रॉस गुना कर लेंगे, क्रॉस गुना कर लेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, सौ बटा सौ बटा नौ इक्वल टू ये हमारा क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर। अब देखिए दोनों साइड अगर हम रूट अंडर करेंगे तो ये हमारा क्या निकल के आ जाएगा, यहाँ से निकल के आ जाएगा दस बटा, यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, दस बटा तीन इक्वल टू एक्स। और हमें क्या निकालना था, हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना था। तो देखिए यहाँ से हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या निकल के आ जाएगा, दस बटा तीन प्रतिशत। हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या निकल के आ जाएगा, दस बटा तीन प्रतिशत। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है बीस पुस्तकों का क्रय मूल्य एक्स पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर है, यदि लाभ पच्चीस प्रतिशत हो तो एक्स का मान क्या होगा। हमें क्या निकालना है, एक्स का मान निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया है बीस पुस्तकों का क्रय मूल्य, बीस पुस्तकों का क्रय मूल्य किसके बराबर है, एक्स पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर है। अब देखिए हम यहाँ से सीपी और एसपी का रेशियो निकाल सकते हैं। हम यहाँ से सीपी बटा एसपी निकालेंगे, सीपी बटा एसपी निकालेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, एक्स बटा बीस हो जाएगा। यानी पुस्तक का अगर क्रय मूल्य एक्स रुपया है तो विक्रय मूल्य कितना है, बीस रुपया है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि लाभ कितना हो रहा है, पच्चीस प्रतिशत। यानी अगर हमारा विक्रय मूल्य पता है और हमें क्रय मूल्य नहीं पता है तो देखिए क्रय मूल्य का अगर हम 125 प्रतिशत निकालेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, विक्रय मूल्य निकल के आ जाएगा, क्योंकि हमें लाभ क्वेश्चन में क्या दिया, पच्चीस प्रतिशत दिया हुआ है। तो देखिए हम यहाँ से हम यहाँ से अगर हम यहाँ से अगर इस x का हम इस x का 125 प्रतिशत निकालेंगे, हमें लाभ कितना हो रहा है, विक्रय क्रय मूल्य जो होगा अपने आप में 100 परसेंट होगा और हमें लाभ कितना हो रहा है, पच्चीस प्रतिशत। यानी हम इस x का 125 प्रतिशत निकालेंगे तो किसके बराबर हो जाएगा, विक्रय मूल्य के बराबर। और विक्रय मूल्य हमारा कितना है, विक्रय मूल्य हमारा कितना है, बीस है। अब देखिए यहाँ से हम हम यहाँ से अगर 25 से काटेंगे तो ये 25 से 5 बार में जाएगा, ये 25 से 4 बार में जाएगा, हम इसे अगर 5 से काटेंगे तो 4 बार में जाएगा। यानी यहाँ से हमारा x क्या निकल के आ गया, हम क्रॉस गुना कर लेंगे, x हमारा क्या निकल के आ गया, 16 निकल के आ गया। यानी हमारा निकल के आ गया कि 20 पुस्तकों का क्रय मूल्य 16 पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर है। हमसे x का वैल्यू पूछ रहा था, x का वैल्यू हमारा क्या निकल के आ गया, 16 निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है दो संख्याओं का अंतर 840 है, यदि एक संख्या का 5% दूसरी संख्या का 15% है तो दोनों संख्या ज्ञात करें। देखिए ये क्वेश्चन हमारा हूबहू एग्जाम में आया था। इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि एक संख्या का 5% दूसरी संख्या का 15% है तो इसका मतलब हम ये मान के चलेंगे कि एक संख्या का 5% दूसरी संख्या के 15% के बराबर है। और यहाँ हमें ये नहीं दिया हुआ कि किसका बड़ी संख्या का 5% या छोटी संख्या का 15%, तो यहाँ तो हम ये सोच ही सकते हैं कि जो संख्या बड़ी होगी उसी का 5% छोटी के छोटी संख्या का 15% के बराबर होगा। अब देखिए हमने मान लिया दो संख्या ए और बी, ए हमने मान लिया बड़ी संख्या और बी को हमने मान लिया छोटी संख्या, तो हमें क्वेश्चन में दोनों संख्या का अंतर दिया हुआ है, यानी हमें ए माइनस बी दिया हुआ है, ए माइनस बी कितना दिया हुआ है 840 दिया हुआ है। और देखिए हमें क्वेश्चन में आगे क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में आगे दिया हुआ है एक संख्या का 5% दूसरी संख्या के 15% के बराबर है, यानी जो संख्या बड़ी होगी उसका 5% और जो संख्या छोटी होगी उसका 15% बराबर होगा। यानी हम यहाँ से लिख सकते हैं ए का 5%, ए का 5% किसके बराबर हो जाएगा, बी के 15% के बराबर हो जाएगा, बी के 15% के बराबर हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से ए और बी का रेशियो क्या निकाल सकते हैं, ए बटा बी हम यहाँ से निकाल सकते हैं, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा, हम यहाँ इसे काट लेते हैं, ये 5 से कितने बार में जाएगा, 3 बार में, यानी यहाँ से ए बटा बी हमारा क्या हो जाएगा, 3 बटा एक हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा डिफरेंस कितना निकल के आएगा, यहाँ से ए और बी के बीच का हमारा अंतर कितना निकल के आएगा, 2 यूनिट। यहाँ से हमारा अंतर क्या निकल के आएगा, 2 यूनिट। लेकिन हमें क्वेश्चन में अंतर कितना दिया हुआ, 840, यानी इस 2 यूनिट का वैल्यू हमें क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, 840 दिया हुआ है। 2 यूनिट का वैल्यू हमें क्या दिया हुआ है, 840 दिया हुआ है, और हमें क्या निकालना है, दोनों संख्या निकालना है। तो देखिए हम यहाँ से एक यूनिट निकाल सकते हैं, एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, हम इसे 2 से भाग देंगे, ये 2 से 4 बार में जाएगा, 2 बार में 0, यानी एक संख्या हमारी क्या हो गई 420, और दूसरी संख्या हमारी क्या हो जाएगी, दूसरी संख्या क्या है, छोटी संख्या जो है 1 यूनिट है और बड़ी संख्या क्या है 3 यूनिट, यानी यहाँ से 3 यूनिट क्या हो जाएगा, हम इसमें 3 से गुना करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 1260, ये कितना हो जाएगा हमारा 1260 हो जाएगा। अब देखिए दोनों संख्या हमारी क्या निकल के आ गई, एक संख्या छोटी संख्या हमारी निकल के आ गई 420 और बड़ी संख्या क्या निकल के आ गई 1260। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।